आजे आपने वात करशु दादा मेकण हिंगराज नी यात्राए। सिंध प्रदेशना बदीना तालुकाना जो गामेथी महात्मा मेकण रवाना थै सिंधना उत्तर भागमा माता हिंगराज देवी नी यात्राए जई रहा छे। हिंगलाज नी यात्राय जवामा विकट रस्तों काप वो पड़े छे। रेती नी घुचा टेकराओ चड़ी रहा छे। बार-बार गाउनी बैक मंजलो काप्या पची माताजी हिंगलाज देवी बरोमणनू रूप लई बक्रियों चरावी रहा छे। संत मेकर पोतानी अलवकिक सिद्धी थी हिंगलाज देवी ने ओर्खी जता। हिंगलाज आगे हाथ जोडी। उमंग थी आजे हाजर रहू। आवा विवित गुर्दान वारा भजननी चोसर करे छे। तेथी माता हिंगलाज प्रसन थाई माताजी ना स्वरूपे दर्शन आपेचे ने कहे छे के महात्मा मेकर तमारी यात्रा सफ़ल थाई। हवे तमे आ विकट पत्नी तस्दी न लेता पाचा फरीशको छो। परन्तु मारी यात्रा थाई गणी शताय नहीं। जे थी हूं स्थान के आववा इच्छू छू। महात्मा मेकर हिंगलाज देवीना स्थान के पहुंचे छे। वहली सवारे अलिलकुंड मा स्नान करी पोतानी पासेनी जोरी माथी थुम्रानी माला काडी अलिलकुंड मा धोई पवित्र करी ते पोताना गड़ामा पहरे छे। पोताना पूर्वना स्मरणों ते स्थड़े याद करे छे के भगवान रामचंद्र जी ये लंकाना युद्धमा रावणने मार्यों हतो त्यारे तेमा में पड़ भगवान रामचंद्र जीना नाना भाई लक्षमर तरीके साथ आपे अमने ब्रम हत्यानों पातक लागवा थी अमें बनने भाईयों पापना निवारना थे अहीं लालू जश्राज कापडी अगवानी साथे आवेल हता आ प्रसंगे आ पहाड में उंची टेकरिये पर के ज्या कोई मानस पहुची ना शके त्या में चंद्र अने सुरज दोरी सिंदूर लगावी वच्चे त्रिशूर दोर्या हता ते थी आजे मारे फरी तेले सिंदूर लगाड़ वो जोईए एम मानी पोता नी जोड़ी माथी सिंदूर काढ़ी ते स्थड़े लगाड़े। अने पच्छी माता जीनी प्रतीमा ने तथा दीजा अन्य स्थड़े सिंदूर लगाड़ी जीनाम प्रणाम कार्य बाद लोटन नदीमा लेट्या ने हब नदीमा लोटन स्नान करिय। भायरव कूजा कर्या बाद खारी नदीमा गोधान आपी चंद्रकौप पासे आवी चंद्रकोपने बे हात जोडी विनंती करी. चंद्रकोप ना कुंड मा सोपरी नू फळ मुकी प्रथम पोताना माता पिताना नाम ना उच्चार थी चंद्रकोप ने बोलाव्या जेथी चंद्रकोप भगु की उठ्या ત्यार बाद बिजू सोपारी नू फळ पोताना गुरु गांगारा जाना नाम थी मुकी चंद्रकोप ने बोलावया त्यारे पड़ ते भाब जुडी उठ्या ।्यार बाद तेओ पोताना वती विनंती करे छे के चंद्रकोप स्वामी हुँ कापडी मेकर हिंगराज मातानी यात्राय आवेलो छू मारी यात्रा सफल थाई होए तो जनावशो तेथी चंद्रकोपना कुंड माथी काडा घाटा डहोडा पाणी नो प्रार वखत उचाडो आवेल आम जो पाणी मा उचाडा आवे तो यात्रा सफल थाई गणाए आ रिते दरेक स्थडे विविद रिते यात्रा विदी पतावी महात्मा श्री मेकर हिंगराज थी रवाना थाई थोडो समय सिंद्ना नगर थठा गामे आवी रहे छे त्या थी खेरपूर आवे छे सिंद्नमा आ बनने स्थडोए पोताना भावी कोने अंक्षेत्र शरू करवानू जणावी तेओ कच तरफ आववा रवाना थाया